चलो अपना क्या चल रहा था, सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ एलसीआर चल रहा था। तो वापस एक बार मैं वो रिवाइज करता हूं, फिर आगे जाएंगे। देखो क्या काम, क्वेश्चन क्या रहता है। देखो इधर एक है रेजिस्टेंस है, फिर कैपेसिटर है एंड फिर इंडक्टर है, ठीक है। रेजिस्टेंस है, कैपेसिटर है एंड then inductor है, तीनों सीरीज में है, तीनों सीरीज में है। और फिर क्या हुआ, और फिर क्या लगा दिया, बैटरी लगा दिया। अब बैटरी कौन सा है, एसी है। अगर डीसी बैटरी है तो क्या होगा, इधर डीसी बैटरी है तो क्या होगा, तो डीसी बैटरी है तो थोड़ा टाइम करंट फ्लो करेगा, थोड़ा टाइम करंट फ्लो करेगा। कब तक करंट फ्लो करेगा, as long as capacitor is getting charged, as long as capacitor is getting charged तब तक क्या करेगा, करंट फ्लो करेगा। और once capacitor gets fully charged, once capacitor gets fully charged तो बंद होता है करंट, ठीक है। तो कैपेसिटर की लाइन में से करंट बंद होता है after charging of capacitor happens. तो इधर भी करंट नहीं, इधर भी करंट नहीं, कुछ नहीं, जीरो करंट बनता है, ऐसा है। और जितना बैटरी का पोटेंशियल है उतने पोटेंशियल तक कैपेसिटर चार्ज होता है। जितना बैटरी का पोटेंशियल है उतने ही पोटेंशियल तक कैपेसिटर, ये 10 वोल्ट है तो ये 10 वोल्ट तक चार्ज होता है, ये 15 वोल्ट है तो 15 वोल्ट तक चार्ज होता है, क्योंकि फाइनली करंट कितना बनता है, जीरो। फाइनली करंट जीरो बनता है, तो ये कितना पोटेंशियल ड्रॉप करेगा, आई इंटू are, तो आई है ही नहीं तो ये कुछ भी नहीं खाता इसमें से। ये कितना खाता है, L D I by D T, ये कितना पोटेंशियल खाता है, L D I by D T. अब करंट चेंज ही नहीं हो रहा, अब करंट चेंज ही नहीं हो रहा तो D I by D T है ही नहीं, D I by D T है जीरो है ना finally current, D I by D T है ही नहीं, तो D I by D T नहीं है तो ये भी कुछ नहीं खाता। तो जितना भी दिया है इसने, ये अकेला पूरा कैपेसिटर खाता है, ठीक है, ओके। चलो अकेला कैपेसिटर खाता है, ठीक है। तो ये ऐसा है, तो यहाँ पे है, यहाँ पे है एसी सर्किट। अब कभी-कभी क्या देते हैं, ईएमएफ का एक्सप्रेशन पता चलता है, उससे करंट निकालना होता है। कभी-कभी करंट पता होता है, उससे ईएमएफ निकालना होता है। कुछ भी रहने दो, चलता है। तो मैं अभी इस टाइम क्या लेता हूं, इस टाइम मैं पकड़ता हूं कि करंट दिया है, करंट का एक्सप्रेशन दिया है, जो भी देते हैं देने दो इधर, करंट का एक्सप्रेशन जो देता है देने दे, और ईएमएफ का एक्सप्रेशन हम लोगों को निकालना है, ठीक है। तो ईएमएफ निकालना है तो मतलब क्या है, ईएमएफ में एक पीक वैल्यू रहता है, इधर साइन है तो इधर भी साइन रहता है, यहाँ पे ओमेगा टी तो इधर भी ओमेगा टी, यहाँ पे प्लस पाई बाय फोर तो इधर भी प्लस पाई बाय फोर। और ईएमएफ क्या रहता है, पीछे रहता है या आगे रहता है? हम लोगों ने जो डायग्राम निकाला था लास्ट लेक्चर, उसमें ईएमएफ क्या रहता है, आगे रहता है करंट से, प्लस फाइव रहता है। तो ईएमएफ क्या रहता है, प्लस फाइव। ईएमएफ क्या रहता है, प्लस फाइव रहता है। अब इसमें से एक ई नॉट निकालना है और फाइव निकालना है तो बस हो गया अपना काम। ईएमएफ का एक्सप्रेशन निकालना है ना, तो उसमें एक पीक वैल्यू कितना है वो निकालना है और फाइव, अ, फेज डिफरेंस कितना है ये भी निकालना है। तो पीक वैल्यू कितना है, V is equal to I R, V is equal to I R. तो V कितना है, E naught, peak value is equal to peak current into Z. V is equal to I R. Ohm's law he use करने का, करंट एंड ईएमएफ निकालते वक्त we have to use Ohm's law. तो V is equal to I R, तो peak value of EMF, peak value of current and resistance, तो तीनों का मिलके जो भी है वो डालो। तो ये मिल गया, ये क्या मिल गया, ई नॉट मिल गया। बट करंट तो पता है, ये एक्सप्रेशन दिया है, ये निकालना है, तो करंट I not पता है एंड Z का value we have to find out. तो Z का फॉर्मूला रट्टा होना चाहिए। Z का फॉर्मूला क्या है, root of R square plus XL minus XC का स्क्वायर। तो वो Z डालो, आई नॉट डालो, ई नॉट मिल गया। और फाई कैसे निकालना है, फाई कैसे निकालना है, तो tan phi का फॉर्मूला, tan phi का क्या फॉर्मूला है, XL minus XC upon R. Tan phi का क्या फॉर्मूला है, ये है, तो डालो उसमें एक्सएल कितना, एक्ससी कितना, आर कितना, फाई मिलता है। tan phi का tan inverse लेना पड़ेगा, फिर फाई मिलता है। फाई मिल गया, ठीक है। फिर फाई के बाद क्या है, फिर फाई के बाद क्या हो गया ना, सब खत्म। ईएमएफ का एक्सप्रेशन निकालना, निकालना था, निकाल लिया। अब अगर पावर निकालना है, अब अगर इस सर्किट में पावर कंजम्पशन कितना हो रहा है ये निकालना है, तो पावर कंजम्पशन का क्या फॉर्मूला है, इस सर्किट में पावर कंजम्पशन कितना हो रहा है वो निकालना है, तो क्या फॉर्मूला है पावर कंजम्पशन का, तो I R M S into E R M S into cos of phi. क्या फॉर्मूला है, I R M S into E R M S into cos of phi.
और कॉस फाई कितना रहता है? कॉस फाई कितना रहता है? आर बाय जेड। तो आरएमएस वैल्यू किधर से मिलेगा? पीक वैल्यू इसका पता है, इसका भी पता है, निकाला ना अभी इधर, तो उससे आरएमएस वैल्यूज डालो और cos phi R by Z, तो फॉर्मूला डालो, समझ में आ जाएगा। तो this is called real power. अब ये बताया नहीं था मैंने अब तक, ये जो फॉर्मूला है this is called real power, मतलब ये एक्चुअली पावर कंजम्पशन इतना होता है। बट अगर इतना ही लेता हूं मैं बस I R M S into E R M S, I R M S into E R M S, cos phi क्या है उसको मत पकड़ो, I R M S into E R M S cos phi क्या है उसको पकड़ने का ही नहीं। तो this is called virtual power, इसको क्या बोलते हैं? वर्चुअल पावर। ये इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, this is called virtual power, ठीक है, ओके। चलो तो न्यूमेरिकल करेंगे तो और एक किया है और करेंगे। चलो चलो थोड़ा ये पार्ट डिफिकल्ट लगता है, ये थोड़ा डिफिकल्ट पार्ट लगता है स्टूडेंट्स लोग, स्टूडेंट्स को, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ थोड़ा सा इसमें स्लो जा रहा हूँ, ठीक है, और एग्जाम्पल भी इसका थोड़ा ज्यादा लेंगे। तो देखो क्या है, रेजिस्टेंस ले लो 8 ओहम का, ठीक है, कैपेसिटर ले लो कितना, एक्सी डायरेक्टली देता हूं मैं, कभी-कभी सी भी देते हैं, एल देते हैं तो एल से एक्सएल निकालना पड़ता है, सी से एक्स सी निकालना पड़ता है। एक्सी क्या है, वन अपॉन ओमेगा सी, तो ओमेगा भी देखना पड़ता है, उससे करना पड़ता है काम, तो वो मैं थोड़ा इजी कर रहा हूं इधर। एक्सी कितना दिया है, एक्सी दिया है समझो 10 ओहम, एक्सएल एंड एक्सी दिया है फोर ओहम, एक्सी दिया है फोर ओहम, ठीक है। करंट दिया है five cos hundred T minus pi by four, five cos hundred T minus pi by four, ठीक है। इसको क्या करो, टू ले लो, इसको टू ले लो, चलो टू नहीं उल्टा करेंगे, उल्टा वाला एक भी नहीं किया ना, इसको दस लेंगे, इसको टू करेंगे। चलो लिखो, तो करंट दिया है and we have to find out EMF का एक्सप्रेशन एंड पावर दोनों निकालना है। ईएमएफ का एक्सप्रेशन क्या है एंड पावर क्या है, दोनों निकालना है, ठीक है। चलो तो बोलो कैसे करना है, बोलो कैसे करना है। तो फर्स्ट तो ईएमएफ का एक्सप्रेशन लिखना है तो उसको ही लिखो डायरेक्टली। चलो देखो रे, ऐ, फर्स्ट क्या करना है, ईएमएफ का एक्सप्रेशन लिखना है तो उसको ही लिखो डायरेक्टली। तो क्या आएगा expression, E not, E not, इधर कॉस है तो इधर भी कॉस ही आएगा, इधर हंड्रेड टी है, ओमेगा टी है रहता है, ये ओमेगा हंड्रेड है तो इधर भी हंड्रेड टी ही, यहाँ माइनस पाई बाय फोर तो इधर भी माइनस पाई बाय फोर ही आएगा। अब ईएमएफ क्या रहता है, जो अपन लोगों ने डायग्राम निकाला था उसमें ईएमएफ क्या है, आगे है क्या पीछे है? ईएमएफ क्या है, जो डायग्राम निकाला था उसमें, जो डायग्राम निकाला था उसमें ईएमएफ आगे था, प्लस फाइव, कितना था, प्लस फाइव, तो इधर भी क्या आएगा, प्लस फाइव, तो इधर भी क्या आएगा, प्लस फाइव, ठीक है। तो ई नॉट कैसे निकालेंगे पहले, चलो ई नॉट निकालते हैं। ई नॉट कैसे निकालने का बोलो मुझे, ई नॉट कितना आता है, करो रफ वर्क, बोलो ई नॉट कितना आता है निकालो, फाई कितना आता है निकालो, करो तुम लोग कैलकुलेशन करो, चलो बोलो ई नॉट कितना आता है और फाई कितना आता है, चलो निकालो, देखो बोलो।
वैष्णवी किधर है रे? वैष्णवी बीमार है क्या? क्या है हुआ हुआ उसको? टेन बाय रूट फोर्टी, ठीक है चलो करो। और सब लोग मेहनत बढ़ाओ, सब लोग एकदम मेहनत बढ़ाओ, एकदम हार्ड वर्क करना चालू करो। तुम लोगों का इधर आंसर जैसा आता है, तुम लोगों का मुझे दिमाग जैसा लगता है, उसके हिसाब से कुछ भी मार्क्स नहीं आ रहा। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, तुम लोगों का मुझे दिमाग जैसे रखता है उसके हिसाब से कुछ भी मार्क्स नहीं आ रहा। सिंपल ये इंडिकेट कर रहा है कि हार्डवर्क कम है। ये सिंपल क्या इंडिकेट कर रहा है कि हार्डवर्क कम है। आराम आराम से काम कर रहे हो, जितना होता है उतना काम कर रहे हो, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, एकदम एक्सट्रीम मेहनत करो, अभी थोड़ा टाइम बचा है, पक्का मार्क्स आएगा। किसी के पास दिमाग नहीं है ऐसा तो मुझे नहीं लगता। ठीक है, तुम लोगों को मैं अगर बोल रहा हूं कि तुम लोगों को 120 आना चाहिए, अभी हर एक को कितना कितना आना चाहिए अभी बोला मैंने सबका लिस्ट के हिसाब से। ठीक है, प्राची का भी इधर लिस्ट में नाम नहीं है क्योंकि उसका उधर, अ, प्लानिंग चालू है, तो उसको मैं बोलता हूँ 105 110 के पास आना चाहिए। अगर इससे कम, मैंने जितना बोला है उससे कम मार्क्स आ रहा है, मैंने जितना बोला है उससे कम मार्क्स आ रहा है, तो इ-, इतना ही याद रखो कि तुम्हारा मेहनत कम हो रहा है, बस, बाकी कुछ भी नहीं। चलो वापस एक बार कनेक्ट करो फिर आंसर बोलता हूँ। वापस एक बार कनेक्ट करो फिर बोलता हूँ आंसर।